फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन दो कलरों की ऊन से और नीडल ली है हमने यहाँ पर टेन नंबर, इससे बहुत ही सुंदर एक डबल कलर में knitting डिजाइन बनाएंगे। तो इस डिजाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, Cardigan में, जैकेट में, किसी में भी डालिए, सभी में डल के readymade से भी सुंदर डिजाइन बनता हुआ आएगा। तो चलिए बनाना सीख लेते हैं कि ये दो कलर की ऊन से हमने ये डिजाइन किस तरह से इसको बनाया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने बिल्कुल सिंगल धागे से पंद्रह फंदे डाले। पंद्रह फंदे डाल के ही मैं इस डिजाइन को यहाँ से बनाना बताऊंगी। हम उल्टी साइड से ही इस डिजाइन को बनाना शुरू करेंगे। तो एक सिलाई हम बेसिक की इस बेस वाले कलर से ही पहले सीधी सीधी बना लेते हैं। आप कोई भी बॉर्डर बनाइए, बॉर्डर बनाने के बाद उल्टी साइड से आप पहले एक बेसिक सिलाई ऐसी सीधी सीधी बना लीजिए। तो ये हमने एक बेसिक सिलाई को यहाँ पर देखिए उल्टी साइड से पूरी सिलाई को सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। अब आ गए हैं डिजाइन की, यहाँ से अब सीधी साइड है और पहली सिलाई है। सीधी साइड से हम किस तरह से बनाएंगे ध्यान से देखिए। सेकंड कलर लगा के हम, ये मैंने सेकंड कलर लगाया है और ये तीन फंदे हम ऐसे इस धागे को दबाते हुए, ताकि डिजाइन में फिनिशिंग आए, धागा लटका हुआ दिखाई न दे। तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक फंदे को स्किप करेंगे यानी कि बगैर बुना उतारेंगे। फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदे को स्किप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदे को स्किप करेंगे। लास्ट के तीन फंदे भी सीधे ही बनाएंगे। तो ये हमने डिजाइन की पहली सिलाई और सीधी सिलाई को बना के कंप्लीट किया। डिजाइन की दूसरी सिलाई यहाँ पर और उल्टी सिलाई, पहले फंदे को उतार के धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे फिर से सीधे बनाएंगे, धागा अपनी ओर करके इस फंदे को ऐसे ही स्किप करेंगे, बनाएंगे नहीं। धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी ओर करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर धागा अपनी ओर करके और इस फंदे को स्किप को ऐसे ही उतारेंगे, धागा पीछे, फिर से हम तीन फंदे सीधे, धागा अपनी ओर, एक फंदा स्किप करेंगे, धागा पीछे, तीन फंदे फिर से हम सीधे बनाएंगे।
ये हमने डिजाइन की दूसरी सिलाई को उल्टी साइड से बना के कंप्लीट किया। डिजाइन की तीसरी सिलाई हमारी और सीधी सिलाई, फिर से इस फंदे को उतार के धागा पीछे करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदे को फिर से हम स्किप करेंगे। जैसे पहली सिलाई बनाई थी सेम उसी तरह से तीन फंदे सीधे, सेकंड कलर से बेस वाले कलर वाले फंदे को स्किप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदा स्किप, फिर से तीन फंदे सीधे। ये हमने तीसरी सिलाई सीधी साइड से बना के कंप्लीट की डिजाइन। और यहाँ पर उल्टी सिलाई, चौथी सिलाई को किस तरह से बनाना है, पहले फंदे को उतार के धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी इस चौथी सिलाई में इस फंदे को हमने अब की बार उल्टा बनाना है, इसे स्किप नहीं करना है, उल्टा बनाना है। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे स्किप करेंगे, दो तीन, धागा अपनी ओर सीधे बनाएंगे, सॉरी तीन फंदे, धागा अपनी ओर स्किप किया फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे तीन फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी ओर स्किप किया फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे लास्ट के तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे। तो ये फोर्थ सिलाई हमने यानी कि चौथी सिलाई उल्टी साइड से बना के कंप्लीट कर ली है। तो ये देखिए चार सिलाई में इस तरह से डिजाइन बन के आया। पांचवी सिलाई, अब चार सिलाई इस धागे से बनाई है हमने, अब चार इससे और बनाएंगे क्योंकि चार सिलाई का डिजाइन है, आठ में कंप्लीट हो बनेगा तो सेम ऐसे ही, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि इस तरह से फिर से जैसे पहली सिलाई बनाई थी ये धागा लगा के हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे। पांचवी सिलाई इस फंदे को जो स्किप किया था इसको फिर से स्किप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, इस फंदे को जो पहले भी स्किप किया था इसको यहाँ पर स्किप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, स्किप किए हुए फंदे को स्किप, फिर से तीन फंदे सीधे। ये पांचवी सिलाई सीधी सिलाई बन के कंप्लीट है। डिजाइन की छठी सिलाई, छठी सिलाई को फिर से सेम दूसरी सिलाई की तरह ही बनाएंगे। धागा पीछे, तीन फंदे भी ये सीधे बनाइए, धागा अपनी ओर एक को स्किप कीजिए, धागा पीछे, तीन फंदे भी ये सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी ओर स्किप किए फंदे को स्किप कीजिए, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी ओर स्किप किया फंदा सीधा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, ये हमने छठी सिलाई को उल्टी साइड से बना के कंप्लीट किया। डिजाइन की सातवीं सिलाई और सीधी सिलाई, सातवीं सिलाई को फिर से हम पहली सिलाई की तरह ही बनाएंगे। इस तरह से तीन सीधे, स्किप किया फंदा स्किप, तीन फंदे सीधे, स्किप किया फंदा स्किप, तीन फंदे सीधे, स्किप किया फंदा स्किप, तीन फंदे फिर से सीधे। ये हमने यहाँ पर सातवीं सिलाई को बनाते हुए कंप्लीट किया। डिजाइन की आठवीं सिलाई, आठवीं सिलाई को फिर से चौथी सिलाई की तरह ही बनाएंगे। पहले फंदे को उतार के धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी ओर, स्किप किए फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी ओर, स्किप किए फंदे को उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी ओर, स्किप किए फंदे को उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे फिर से हम सीधे ही बनाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर आठवीं सिलाई और लास्ट सिलाई को बनाते हुए कंप्लीट किया। तो ये देखिए आठ सिलाई में कुछ इस तरह से हमारा डिजाइन बनता हुआ आया। नौवीं सिलाई को फिर से ये वाला कलर का धागा लगाएंगे, तीन फंदे सीधे इस कलर से, फिर इस फंदे को फिर से स्किप करेंगे। तो ये देखिए चार सिलाई का डिजाइन है, धागा चेंज करके आठ सिलाई में कंप्लीट होता है। तो मैं इसी डिजाइन को थोड़ा सा बड़े में दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा बड़े में डिजाइन का फाइनल लुक कुछ इस तरह से बनता हुआ आया। तो ये देखिए इस डिजाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, Cardigan में, जैकेट में, Cap में, सॉक्स में, यानी कि नीटिंग के किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, सभी में डल के readymade से भी सुंदर डिजाइन ये बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारा डिजाइन पसंद आता है, बताने का तरीका पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को subscribe kijiye और वीडियो को शेयर कीजिए। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तो बने रहिए इसी तरह से आप हमारे चैनल के साथ।